नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ignou के MHD programme के फर्स्ट ईयर के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट MHD 2 अर्थात आधुनिक हिंदी काव्य, इसी का पूरा सिलेबस देखेंगे। जून सत्रांत परीक्षा के लिए जो महत्वपूर्ण चैप्टर्स है उस पर बात करेंगे और फिर हम लोग जानेंगे कि YouTube की मदद से आप MHD 2 की तैयारी कैसे कर सकते हैं और kam samay me mhd 2 ki taiyari करने का क्या टिप्स हो सकती है। आप जानते हैं कि MHD 2 का जो सिलेबस है वो काफ़ी बड़ा है। इसमें कुल 6 खंड हैं और कुल मिलाकर 26 चैप्टर्स हैं। तो अगर आप नेट या JRF की तैयारी करना चाहते हैं या फिर इस विषय में एक्सपर्टीज हासिल करना चाहते हैं तब तो आपको पूरा सिलेबस को ही पढ़ना चाहिए। परंतु यदि अपने कर्मव्यस्त जीवन के बीच अर्थात जॉब करते हुए, बिजनेस करते हुए, घर के कामों को पूरा करते हुए kam samay me mhd 2 ki taiyari करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले हम लोग ये ट्राई करेंगे कि जो 26 चैप्टर्स है तो उसमें से कम से कम आधे चैप्टर्स को हटा दें, रेस्ट 13 चैप्टर्स पर ही फोकस करें। मुझे पूरा भरोसा है कि अगर आप उन 13 चैप्टर्स की तैयारी कर लेते हैं तो जो एग्ज़ाम में आपको 4 प्रश्न लिख के आने हैं तो आप आराम से लिख के आ सकेंगे। 4 प्रश्नों का बात इसलिए कर रहा हूँ कि पहला खंड का जो पहला प्रश्न है वो तो व्याख्या से संबंधित है, जिसमें आपको 3 व्याख्याएं लिखनी है। तो खंड 2 का जो बात है जिसमें से आपको 4 प्रश्नों का उत्तर देना है। तो ये चैप्टर्स आप पढ़ लेते हैं तो सभी प्रश्नों का उत्तर आप जरूर दे सकते हैं। और इस वीडियो के अंत में हम लोग 5-6 ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का बात करेंगे जिसको आप जून सत्रांत के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को प्रारंभ कर लेते हैं। तो पहला जो खंड है ये है नवजागरण काव्य। इसके अंतर्गत 3 इकाइयां हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र का काव्य पहली इकाई, दूसरी इकाई मैथिली शरण गुप्त का काव्य और तीसरी इकाई भारतेंदु हरिश्चंद्र और मैथिली शरण गुप्त, इन दोनों का तुलनात्मक अध्ययन है इस इकाई में। तो ये हो गई खंड 1 की बात। अब खंड 2 की अगर बात करें तो ये छायावादी काव्य 1। आप जानते हैं कि छायावाद के जो 4 प्रमुख स्तंभ हैं, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा। तो छायावाद के अंतर्गत हम लोगों को मुख्यतः इन्हीं लोगों की रचनाएं या फिर इन्हीं लोगों से संबंधित जो बातें हैं उसको पढ़ना होता है। तो छायावादी काव्य 1 में इसमें हम लोगों को कुल 1 2 3 4 5 5 चैप्टर्स दी गई है। तो पहला जो इकाई है, इकाई 4, जयशंकर प्रसाद के काव्य में राष्ट्रीय चेतना की विशिष्टता और आधुनिक भावबोध। इकाई 5 में जयशंकर प्रसाद की भाषा और काव्य शिल्प। इकाई 6, 7 और 8 ये सूर्यकांत त्रिपाठी अर्थात निराला से संबंधित है। इकाई 6 में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य का वैचारिक आधार। इकाई 7 में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य में प्रयोगशीलता की दिशाएं और इकाई 8 में राम की शक्ति पूजा, इसी का पाठ अवलोकन। और खंड 3 की बात करें जो कि छायावादी काव्य 2 तथा छायावादोत्तर काव्य इसके बारे में है। इकाई 9 और इकाई 10 महादेवी वर्मा से संबंधित है। इकाई 9 महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना और इकाई 10 महादेवी वर्मा की प्रतीक योजना। वैसे ही इकाई 11 और इकाई 12 ये दोनों सुमित्रा नंदन पंत से संबंधित है। इकाई 11 में सुमित्रा नंदन पंत की काव्य यात्रा के विविध चरण और इकाई 12 में सुमित्रा नंदन पंत का काव्य शिल्प, भाषा और शैली। वैसे ही इकाई 13 इसमें दिनकर के काव्य की अंतर्धाराएं ये देखना है। खंड 4 की बात करें तो इसके अंतर्गत प्रगतिशील काव्य इसको देखना है। इकाई 14 और 15 ये नागार्जुन से संबंधित है। तो इकाई 14 में नागार्जुन के काव्य में संवेदना के रूप इसको देखना है। इकाई 15 में नागार्जुन काव्य का रचना विधान। वैसे ही इकाई 16, 17 और 18 ये तीनों ही मुक्तिबोध से संबंधित है। इकाई 16 में मुक्तिबोध का जीवन दर्शन और उनकी काव्य दृष्टि। इकाई 17 में मुक्तिबोध का काव्य शिल्प फैंटेसी के संदर्भ में। इकाई 18 अंधेरे में कविता का विश्लेषण, ये कविता भी उन्हीं के द्वारा रचित है। इकाई 19 ये धूमिल, इनके बारे में पढ़ना है। और अब खंड 5 जो कि है नई कविता 1, इसमें इकाई 20 और 21 में अज्ञेय के बारे में पढ़ना है। इकाई 20 में अज्ञेय के काव्य में आधुनिक भावबोध और इकाई 21 अज्ञेय काव्य भाषा और काव्य शिल्प भावबोध। इकाई 22 और इकाई 23 ये शमशेर से संबंधित है। इकाई 22 में शमशेर काव्य की विचार भूमि और इकाई 23 शमशेर काव्य में उनका संवेदना और शिल्प। खंड 6 की बात करें नई कविता 2, तो इसके अंतर्गत हमें देखना है रघुवीर सहाय का 2 चैप्टर।
इकाई 24 अपने समय के आर पार देखता कवि रघुवीर सहाय, और इकाई 25 रघुवीर सहाय का काव्य शिल्प, और इकाई 26 श्रीकांत वर्मा और उनकी कविता। तो ये तो हो गया पूरा सिलेबस। अब इसमें से हम लोग आधे चैप्टर्स को हटाने वाले हैं और आधा चैप्टर्स की तैयारी करने वाले हैं, और आधे चैप्टर्स के मदद से ही एग्ज़ाम में जो पूछा जाने वाला चारों प्रश्न है तो चारों का उत्तर हम आसानी से देख पाते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसको देख लेते हैं कि कौन कौन सा इम्पोर्टेंट चैप्टर्स है। साथ ही अगर आप YouTube के मदद से MHD 2 की तैयारी करना चाहते हैं तो आप एकदम सही चैनल में हैं। इस चैनल में MHD 2 हो या फिर MHD programme के और बाकी भी सब्जेक्ट्स हैं, तो सभी चैप्टर्स का हम chapter wise video lectures upload करते हैं। इम्पोर्टेंट नोट्स भी आपको इसमें मिल जाएगा। इसके लिए आप इस चैनल के प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। और अगर MHD 2 की बात करें तो MHD 2 का जितना भी इम्पोर्टेंट चैप्टर्स है सारे चैप्टर्स का वीडियो अपलोड किया गया है। फिर इधर मैं जून सत्रांत परीक्षा के लिए लगभग 20-25 इम्पोर्टेंट प्रश्नों का वीडियो अपलोड करने वाला हूं। तो अगर आप MHD programme के स्टूडेंट हैं तो ज़रूर इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर्स के बारे में। तो इकाई 1 और इकाई 2 ये आप मान लीजिए वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट है। अगर आप जैसे 13 चैप्टर्स का बात हो रहा है, अगर आप कुछ चैप्टर्स कम भी कर पाए लेकिन ये दो चैप्टर आप ज़रूर कर लीजिएगा। तो खंड 1 से इकाई 1 और इकाई 2 ये वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। अब चलते हैं खंड 2 की ओर। तो खंड 2 में इकाई 4 और इकाई 5 ये दोनों भी वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट है। तो ये 4 इकाई हो गया। मेरे अनुसार जब आप छायावादी काव्य को देख रहे हैं तो जयशंकर प्रसाद को देख लेने के बाद सूर्यकांत त्रिपाठी निराला इनका जो काव्य है ये भी देख ही लीजिए। ऐसा हो सकता है कि मानिए कि इकाई 6 इम्पोर्टेंट है और इकाई 7 कम इम्पोर्टेंट है, लेकिन मुझे लगता है क्या कि जिस रचनाकार के बारे में आप पढ़ रहे हैं उसके बारे में पूरा पढ़ लीजिए। काहे कि जब आप पढ़ना स्टार्ट किए हैं तो उनके बारे में कुछ कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो ही गया है, तो बहुत आसानी से उनका जो अगला चैप्टर है वो भी हो सकता है। तो मैं कहूँगा कि ये भी आप ज़रूर देख लें।
अब आते हैं खंड 3 में। तो खंड 3 में अगर आपको देखना है तो आप महादेवी वाला सेक्शन ज़रूर देख लीजिए, अर्थात इकाई 9 और इकाई 10 को ज़रूर देख लीजिए। आप इकाई 11, 12, 13 छोड़ सकते हैं। प्रगतिशील काव्य का अगर बात करेंगे तो फिर से नागार्जुन वाला सेक्शन काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब देखेंगे कि जून सत्रांत परीक्षा में नियमित रूप से यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। इकाई 15 भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब आ गया मुक्तिबोध वाला बात कि इनका 3 चैप्टर्स है, तो आप इसको क्या करेंगे, तो आप चाहे तो इसको कर भी सकते हैं और चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। धूमिल वाला भी चैप्टर आप स्किप कर सकते हैं, अज्ञेय वाला भी स्किप कर सकते हैं। शमशेर वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। शमशेर का दोनों चैप्टर इकाई 22 और इकाई 23। और अब अगर लास्ट खंड की बात करें तो इसमें 3 इकाई दी गई है, तो इसमें हमको तो लगता है कि आप तीनों ही इकाई देख लें, काहे कि आप ये जानते हैं कि हर खंड से कम से कम एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। तो और कुछ खंड है जहाँ से 2 प्रश्न पूछा जाएगा। तो ये जो लास्ट खंड है 3 ही चैप्टर से 3 चैप्टर कर लिए, या फिर आप कह सकते हैं कि 3 प्रश्न है, काहे कि ये सब चैप्टर्स बड़ा बड़ा चैप्टर नहीं है। तो 3 प्रश्न आप यहाँ से कर लेंगे तो यहाँ से एक प्रश्न आपका आसानी से हो जाएगा। वैसे ही अगर खंड 5 की बात करें तो आप मान के चलिए कि शमशेर से एक प्रश्न आ रहा है, तो 2 प्रश्न का तैयारी हो गया। वैसे ही अगर बात करें तो आप देखेंगे कि इस खंड से भी, खंड 4 से भी 2 चैप्टर्स काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये महादेवी वर्मा वाला भी आप देख लीजिए खंड 3 से, और खंड 2 को पूरा ही आप देख रहे हैं। ये खंड 2 को पूरा देखने के लिए इसीलिए कहा गया कि इसमें कई चैप्टर्स है और इसमें से 2 प्रश्न अनिवार्य रूप से आ सकता है। और खंड 1 जो कि वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट है, इसमें अगर लक सही रहा तो इकाई 1 और इकाई 2 इसी में से 2 प्रश्न आ जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि आपका खंड 1 और खंड 2 से ही 4 प्रश्न आ जाए और आप चारों प्रश्न को लिख के आसानी से आ सकते हैं। तो इस प्रकार ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।